हेलो एवरीवन, कैसे हो बेटा आप सब? जल्दी मुझे अपने हालचाल बता दीजिए। तो लास्ट लेक्चर जो था हमारा वो था किलिंग ऑफ ट्री, और साथ ही साथ हमने क्या पढ़ा था, ट्रीज के बारे में डिस्कशन की थी, क्वेश्चन आंसर्स को डिस्कस किया था। तो हमारा ट्री वाला जो चैप्टर था ना वो बिल्कुल डेफिनेटली कंप्लीट हो गया था। ठीक है, तो आज का लेक्चर हमारा किस पे है? आज का लेक्चर है हमारा The Bond of Love पे। ठीक है, तो Bond of Love पे बेटा कैसा है ये हम पढ़ लेते हैं। ठीक है, तो आप मुझे ये बताइए कि टाइटल से आपको क्या समझ में आ रहा है, जल्दी मुझे ये बताओ कि टाइटल से आपको क्या समझ में आ रहा है। The Bond of Love title से बेटा आपको क्या समझ में आ रहा है, यही बता दो। मैम कोई प्यार की बात की गई है, कोई अटेंशन की बात की गई है, ठीक है, अफेक्शन की बात की गई है, किसी के रिलेशन की बात की गई है। यस, तो अगर आप ये बोल रहे हो ना बिल्कुल ही करेक्ट बोल रहे हो। लेकिन हम देखेंगे कहानी में, ये स्टोरी में कि ये रिलेशन, ये Bond of Love किसके साथ है। ठीक है, तो अब हम लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। आप मुझे प्लीज़ बता दीजिए कि ट्रीज का जो चैप्टर था आपको क्लियर था या नहीं था। आगे चलें, चलो The Bond of Love पे ध्यान से पढ़िएगा। ठीक है, मैं आपको कहती हूँ कि मैं स्टार्टिंग में ही क्विज ले लेती हूँ। क्या कहती हूँ हमेशा, मैं स्टार्टिंग में क्विज ले लेती हूँ, तो आपको ध्यान से पढ़ना पड़ेगा कि क्या है। ठीक है, before you read, before you read, तो देखें हम, yes, can there be a love and a friendship between human beings and a wild animals? तो यहाँ पे आपसे मैं पूछती हूँ, चलो आप भी बताइए मुझे कि can there be a love and the friendship between a human and a wild animal? Wild animal का क्या मतलब होता है? जो फॉरेस्ट में रहते हैं, शिकारी, ठीक है, जो एनिमल्स होते हैं जो बहुत ज़्यादा क्रूअल होते हैं, मतलब डरावने टाइप्स के, ठीक है, क्योंकि वो क्या होते हैं, फॉरेस्ट में रहते हैं ना, तो उन्हें कोई पालता नहीं है। तो वाइल्ड एनिमल्स, क्या कोई दोस्ती हो सकती है या प्यार हो सकता है एक इंसान में और वाइल्ड एनिमल्स में? जल्दी मुझे आंसर्स बताइए, I am just waiting for you. ठीक है, तो मैं आपको बताऊं, अगर हम कोई ट्रैवलिंग शो देखते हैं या डिस्कवरी चैनल देखते हैं तो हम देखते हैं ना कि जो लायंस होते हैं या टाइगर्स होते हैं, तो उनके साथ कोई जो इंसान जो रहता है उनका बॉन्ड देखिए। ठीक है, तो वो जो लायंस होते हैं वो वाइल्ड एनिमल्स होते हैं, बहुत शोज आते हैं, मैं नाम नहीं ले सकती। तो आपने यहाँ पे देखा होगा कि जो लायन होते हैं वो भी बहुत प्यार कर रहे होते हैं, ठीक है, खाते नहीं है उस इंसान को। तो yes, there can be a friendship, ठीक है, there can be a love between a human being and wild animals. Yes और नो, जल्दी मुझे बताइए। ओके, आगे चलें। Okay, let read a fascinating account of an orphan sloth bear that rescued by the author. तो आज हम पढ़ेंगे किसके बारे में, ध्यान से देखिए एक एक सेंटेंस को। मैं क्या बोल रही हूँ बिल्कुल ध्यान से देखिए। मैं क्विज का ऐसा क्वेश्चन पूछूंगी जो अनएक्सपेक्टेड होगा आपको।
ठीक है, तो ध्यान से पढ़िए। Let us read a fascinating account. Fascinating मतलब मनोहर account of an orphaned sloth bear. Sloth का क्या मतलब होता है, जल्दी मुझे बताइए। ठीक है, sloth bear that was rescued by the author. ठीक है, ऑर्फेंड स्लॉथ बियर, देखिए यहाँ पे मैंने मीनिंग दे रखा है फर्स्ट ही। ठीक है, अनाथ सुस्त भालू, मतलब कि बहुत ज्यादा अनाथ है और साथ ही साथ आलसी भालू के बारे में, बियर के बारे में आज हम बात करेंगे। ठीक है, आगे चल सकते हैं, चलो। The sloth bear inhabited forested areas including tropical rainforest of the India, grassland at lower elevations. तो यहाँ पे क्या लिख रखा है, स्लॉथ बियर्स मतलब सुस्ती से, आलसी से भरा हुआ बियर। ठीक है, inhabited forested area, inhabited grassland का क्या मतलब, घास का जो मैदान होता है, मतलब कि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, फॉरेस्ट में क्या होगा, पेड़ पौधे ही होंगे और साथ ही साथ ग्रास होगी। यस और नो? हाँ जी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए forest of India and grassland at lower elevation. Lower elevation मतलब छोटी ऊंचाई पे, मतलब कि नीची ऊंचाई पे। क्या मतलब हुआ इस चीज का, जैसे हम देखते हैं पहाड़, हाँ तो ऊंचाई होती है, हाँ एक छोटी वैली टाइप्स होता है, हाँ तो यहाँ पे स्लॉथ बियर मतलब आलसी भालू के बारे में कहानी बता रखी है, कोई बॉन्ड है जो आलसी भालू पे डिपेंड होगी, मैंने आपको हिंट दे दिया। ठीक है, sloth bear have very shaggy hair and long muzzles. ठीक है, शैगी का क्या मतलब होता है बेटा, शैगी का मतलब ऑफ हेयर और फर लॉन्ग या थिक, मतलब कि बड़ी बड़ी दाढ़ी, बड़े बड़े फर उनकी बॉडी पे थे। ठीक है, और फर भी कौन से क्लास के, ब्लैक कलर के बोल रखे हैं। ठीक है, sloth bear very shaggy hair and long muzzles. Muzzle का मतलब the projecting part of the face including the nose and the mouth of an animal. आराम से पढ़ते हैं, मैं कह रही हूँ आराम से पढ़ते हैं। देखो ये भालू दिख रहा है, हाँ या ना? हाँ, तो ये भालू का देखो ये नाक और मुंह होता है। ओके जल्दी बताइए, भालू का ये नाक और मुंह होता है। देखो यहाँ पे जो मैंने आपको येलोइश मार्क करा है, ठीक है, तो इसे हम बोलते हैं मुजल्स, मतलब कि जिसमें नोज भी होता है और माउथ भी होता है। भालू का ऐसे होता है ना, हाँ, तो ये नोज और माउथ को मिला के उसे हम क्या बोलते हैं, मुजल्स बोलते हैं। क्लियर है? ठीक है, sloth bear have very shaggy hair and long muzzles, using their claws to dig. They can use their lips to form a tube which can go deep into the ground or into hard to reach areas like dead trees for their food. क्या समझ में आया आपको, जल्दी मुझे बता दो। देखो यहाँ पे लिख रखा है यूजिंग देयर क्लॉज, क्लॉज का क्या मतलब होता है, पंजे। ठीक है, ये रहा भालू, इसके पंजे, तो वो पंजों की मदद से क्या कर लेते थे, खोद देते थे। डिग का क्या मतलब हुआ, खुदाई कर लेते थे। क्या करते थे, खुदाई कर लेते थे। और they can use their lips to form a tube, और अपनी टंग के थ्रू, ठीक है, अपने लिप्स के थ्रू वो क्या करते थे, एक ट्यूब बना लेते थे और हाथों से क्या करते थे, मिट्टी को खोदते थे। ठीक है, which can deep into the ground, जो नीचे जमीन में जाती थी, ठीक है, और into hard reach areas like dead trees for their food, और कहाँ लेके जाते थे वो अपने मुंह को? वहां पे लेके जाते थे, जैसे कि डेड प्लांट्स हो गए, ट्रीज हो गए, खाना के लिए, अपने खाने के लिए, तो अपने पंजों का वो इस्तेमाल करते थे। क्लियर है आपको यहाँ तक? जल्दी बताइए, चलें आगे? हाँ जी चलो। Their main food is termites. Termites क्या मतलब होता है? दीमक। दीमक क्या मतलब कि छोटे छोटे कीड़े होते हैं ना, छोटे छोटे कीड़े, हाँ, तो उनका जो मेन फूड होता है वो होता है टर्माइट्स। टर्माइट्स क्या है? छोटे छोटे कीड़े मकोड़े या डेड एनिमल्स या डेड प्लांट्स जो हो गए, जो धरती के अंदर दबे हो जाते हैं, मिट्टी आ जाती है ऊपर, तो उनको खोद के जो निकलता है ना टर्माइट्स, मतलब दीमक टाइप, जिसमें मिट्टी भी होगी और साथ ही साथ क्या होंगे, कीड़े मकोड़े, और जो हमारे जो ट्रीज हैं जो मर गए हैं, ठीक है, तो उनका लेफ्ट ओवर पार्ट, तो यहाँ पे वो चीजें वो खाते थे। कौन खाते थे? बियर खाते थे। क्लियर है? जल्दी बता दो आज तो। चले, okay. You can hear them suck up their food from several feet away. तो इसका क्या मतलब हुआ कि आप देखोगे कि जो बियर होता है ना, या जो भालू होता है, अपने खाने के लिए बहुत दूर से पकड़ लेता है अपने खाने को। इट मीन्स कि वो अपने पंजों का इस्तेमाल करके खाने के बारे में बात करता है। तो ये हमारा ये क्या था बेटा, बे, बेसिक आइडिया था कि हम चैप्टर को पढ़ेंगे जो पोएम ने, पोएम सॉरी ऑथर ने लिखी है, ठीक है, चैप्टर है The Bond of Love, उससे पहले हमें जस्ट एक बेसिक आइडिया बताया है Bond of Love के लिए। क्लियर है? ओके, तो यहाँ से मैं आपको कहती हूँ कि आपका पहला क्विज आ जाता है। क्या बोल रही हूँ? पहला क्विज आ जाता है, क्विज नंबर वन आपकी स्क्रीन पे। The Bond of Love chapter is based on, the love of bond chapter बेटा किस पे बेस्ड है? मैं आपको कह दूं कि इसका आंसर आपकी स्क्रीन पे ही है, ठीक है। मैंने एक पिक्चर दे रखी है, हाँ, आप पिक्चर को देख के बताओ ये कौन सी पिक्चर है। कार्टून दे रखा है, ए बियर, डॉग, कैट या डी माउस, जल्दी बताइए। मैंने कहा था क्विज को अटेम्प्ट करना है तो क्लास में स्टार्टिंग से आइए, ठीक है। अगर आगे देखो, sloth bear have very shaggy hair, true, false, may be true, none of above, ठीक है, जल्दी बताइए। यहाँ पे स्लॉथ बियर मतलब कि जो आलसी भालू है, क्या उसके बड़े शैगी हेयर्स है, मतलब हैवी हेयर्स हैं पूरी बॉडी पे? बेटा आपको साफ पिक्चर देख के ही पता चल रहा है। True, false, may be true और नन ऑफ अबव। जल्दी जल्दी बेटा बता दो। क्विज खत्म, क्विज नंबर वन आपका फिनिश हुआ। तो अब मैं आंसर्स बता दूं इसके, चलो मैम बता ही दो। तो मैंने आपको पहले ही कहा था अगर आपको क्विज में पार्टिसिपेट करना है तो स्टार्टिंग से एंड तक देखिए। एक क्विज मैं स्टार्टिंग में ले लूंगी, एक क्विज का पता ही नहीं होता कि एंड में आएगा या बिटवीन में आ जाए, ठीक है। तो The Bond of Love chapter किस पे बेस्ड है बेटा? बियर पे बेस्ड है, क्योंकि अभी हमने एक ओवरव्यू में यही पढ़ा है मैम, ठीक है। और यहाँ पे बताओ, यहाँ पे क्या था, हिंट भी दे रखा था, क्या बियर की फोटो दे रखी है। क्लियर है? ओके।
Sloth bear have very shaggy hair. हाँ, भालू को देखो तो सही, इसके पूरी बॉडी पे क्या है, हेयर्स हैं, ब्लैक हैं, थिक हेयर्स हैं। तो ए पार्ट हो गया हमारा यहाँ पे करेक्ट। क्लियर है, यस और नो? चलें अब आगे टॉपिक को। ओके, आगे पढ़ते हैं, देखिए ध्यान से। I will begin with Bruno, my wife's pet sloth bear. I got him for her by accident. कौन बोल रहा होगा, जल्दी बताइए मैम। जो चैप्टर लिख रहा होगा। कौन बोल रहा होगा? जो चैप्टर लिख रहा होगा। तो यहाँ पे जो ऑथर है, जो राइटर है, वो क्या बोल रहा है कि मैं स्टार्ट करूंगा ब्रूनो से। किससे स्टार्ट करूंगा? ब्रूनो से। My wife pet sloth bear, जो मेरे वाइफ का पालतू स्लॉथ बियर है, मतलब कि आलसी बियर है, ठीक है। I got him for her by accident. तो मुझे ये जो बियर मिला है, जो पेट बना है ना, पालतू बना है, वो मुझे बाय चांस मिल गया, बाय एक्सीडेंट कोई हुआ था, उस वजह से मुझे ये जो बियर है प्यारा प्यारा सा मेरी वाइफ को पेट मिला। ठीक है, आगे पढ़ते हैं कि कैसे, कौन सा एक्सीडेंट हुआ था, क्या हुआ था कहानी में, कैसे ये बियर मिला। तो ध्यान से पढ़िए, बहुत ही प्यारी कहानी है। ठीक है, आगे देखो। Two years ago we were passing through the sugar cane fields near Mysore. अब यहाँ देखिए, तो ऑथर कह रहा है दो साल पहले हम पास कर रहे थे sugar cane field. Sugar cane field मतलब गन्ने जहाँ बो-, बोए होते हैं ना बेटा, फील्ड मतलब कि जगह, लैंड जिस पे गन्ने बोए होते हैं, ठीक है। मैसूर, नियर मैसूर, मैसूर के पास में जहाँ गन्ने बोए होते हैं, वहां से ऑथर दो साल पहले या राइटर दो साल पहले कहीं जा रहा होगा। क्लियर है? यस और नो, जल्दी मुझे बताइए, यहाँ तक क्लियर है? ओके, आगे चल सकते हैं? यस, चलिए ठीक है। People were driving away the wild pig from the fields by shooting at them. तो बेटा यहाँ पे क्या लिख रखा है कि जो लोग ड्राइव कर रहे थे, जो उस एरिया से जा रहे थे, वो कैसे जा रहे थे? Drive away the wild pigs, ठीक है, वो ना शूट कर रहे थे। शूट मतलब कि शिकार करते हुए। शिकार करना तो बहुत गलत बात है, एनिमल्स को मर, मारना नहीं चाहिए, ठीक है, लेकिन वहां पे कहानी में मार रहे हैं तो हमें पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो people were driving away the wild pigs, क्या लिख रखा है? The wild pig from the fields of shooting at them. ध्यान से पढ़ो बेटा, पीपल कौन? लोग, ठीक है, लोग जा रहे थे वाइल्ड पिग, वाइल्ड पिग मतलब कि जल्दी बताइए, जब फॉरेस्ट में पिग्स रहते हैं, ठीक है, सुअर रहते हैं, ओके, फ्रॉम द फील्ड मतलब उस एरिया से जा रहे थे शूट करते हुए, मतलब कि शिकार करते हुए, ठीक है, एट देम मतलब मारते हुए ना वो आगे की तरह प्रोसीड कर रहे थे।
क्लियर है? ओके, आगे चलें। Okay, some were shoot and some were escaped. तो यहाँ पे लिख रखा है कोई जो थे वो शूट हो गए, मतलब उनका शिकार हो गया, और कई जो लोग थे वो भाग गए, मतलब कि लोग नहीं थे, कौन थे मैम? यहाँ पे पढ़ो तो सही, वाइल्ड पिग्स थे, बहुत ही अच्छे बच्चे, ठीक है, वाइल्ड पिग्स थे, मतलब कि कौन, सुअर थे, ठीक है। कहाँ से जा रहे थे बताइए? फील्ड से लोग जा रहे थे, लेकिन लोग मार के शिकार करके जा रहे थे, लेकिन कई पिग्स जो होंगे वो भाग गए होंगे, तो यहाँ पे एस्केप्ड का क्या मतलब, भाग निकले थे। क्लियर हो गया? यस और no? Word to word I am helping, ठीक है। We thought that everything was over when suddenly a black sloth bear came out panting in a hot run. अब यहाँ पे देखो ऑथर जो कह रहा है, राइटर कह रहा है कि मुझे लगा कि सारे के सारे चले गए हैं, सारे के सारे जो पिग्स थे वो चले गए हैं, ठीक है, लेकिन एक सडनली अचानक से एक ब्लैक स्लॉथ बियर मतलब आलसी भालू आया, ठीक है, come panting in a hot sun, मतलब कि panting in the hot sun मतलब कि जो किरणें होती है ना सूरज की वो बहुत तेज थी और डगमगाता हुआ वो जो बियर था वो आया, ठीक है। आगे देखें, यस, ठीक है, चलते हुए एक बियर आया। अब देखो पैरा नंबर टू, मैं क्या कह रही हूँ, पैरा नंबर टू देखिए। Now I will not shoot a sloth bear wantonly, but unfortunately for the poor beast, one of my companion did not feel that the way about it and promptly shoot the bear on the spot. बहुत ही गलत बात की है इन्होंने, आपको पता है, बहुत ही गलत बात की है। क्या किया उन्होंने, बियर को मार दिया। कैसे मारा आप पढ़ लो, ठीक है। Now I will not shoot a sloth bear wantonly. अब ऑथर क्या बोल रहा है, वो भी शिकार करता था मैम, हाँ वो भी शिकार करता था। शिकार करना अच्छी बात है? नहीं, बहुत ही गलत बात है, ठीक है। Wantonly for a good reason, मतलब कि वेंटनली का क्या मतलब होता है, फॉर नो गुड रीजन, उस फॉर नो गुड रीजन उसके उसमें कोई अच्छापन नहीं दिखा, लेकिन हाँ उसने ये देखा कि भाई इसे ना मारना नहीं चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली दुर्भाग्यपूर्व, ठीक है, दुर्भाग्य से, दुर्भाग्य में क्या हुआ, द पुअर बीस्ट, जो पुअर बीस्ट कौन है यहाँ पे, बियर है ना, जो बहुत मासूम है, ठीक है। पुअर बीस्ट का क्या मतलब, जो मासूम सा जो जानवर है, क्लियर है। तो बीस्ट का मतलब जानवर, जो बहुत पुअर मासूम जानवर है, उसे कुछ भी नहीं पता है, ठीक है। One of my companion did not feel the way about it, जैसे मुझे लग रहा था भाई मुझे शिकार नहीं करना, राइटर क्या कह रहा है, जैसे मुझे लग रहा था कि मुझे शिकार नहीं करना, लेकिन जो मेरा कंपेनियन था, कंपेनियन मतलब साथी, कंपेनियन मतलब साथी, वर्ड मीनिंग लिखे हुए हैं, जल्दी जल्दी कॉपी में लिख लीजिए, ठीक है। क्या मतलब कि जो उसका साथी था, कंपेनियन था, उसे फील नहीं हुआ ये चीज, और उसने प्रॉम्प्टली मतलब तुरंत, प्रॉम्प्टली मतलब एकदम से तुरंत उसने शूट कर दिया उस बियर को। शूट का क्या मतलब, गोली मार दी। गोली कैसे मारी है, मतलब शिकार कर दिया उसका, बियर का, ऑन द स्पॉट, मतलब कि उसी जगह पे उसी समय पे उसने एकदम से क्या करा, उसे लगा कि इसका भी शिकार करना है, उसने शूट कर दिया। अब आप बताओ क्या शूट करना अच्छी बात है? मासूम जानवरों को मारना अच्छी बात है? नहीं मैम, नहीं मारना चाहिए, बट देखिए ऑथर ने भी किया है ये काम, ठीक है। तो आगे देखेंगे कि ये जो बियर है वो कैसे पेट बना, वो बहुत प्यारी कहानी है। लेकिन यहाँ पे हमें ये पता चल रहा है कि ऑथर को तो एक बार ही रियलाइज हो गया, ऑथर को तो एक बार ही रियलाइज हो गया कि भाई मासूम जानवरों को नहीं मारना चाहिए, लेकिन जो उसका दोस्त था उसे बिल्कुल भी तरस नहीं आया और उसने ऑन द स्पॉट मार दिया उसे। क्लियर? चले आगे, जल्दी बताइए बेटा, चले आगे, चलो आगे चलते हैं। थर्ड पैराग्राफ को देखिए, ठीक है। होप आपको समझ में आ गया है। कोई डाउट होगा प्लीज लिखिएगा, आपको क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चन आंसर्स भी मैंने चेक करे हैं कल, ठीक है। टेंथ क्लास के करे हैं, इलेवेंथ क्लास के भी करे हैं, तो नाइन्थ क्लास के बच्चे भी पार्टिसिपेट कीजिए, कमेंट सेक्शन में आंसर्स मुझे ज़रूर लिख के दीजिएगा, ठीक है। आगे देखो, As we watch the fallen animal, we are surprised to see that a black fur on its back moved and left a post-, prostrate body. Then we saw it was a baby bear that has been riding on its mother back. When the sudden so-, shot has killed her, the little creature ran around its prostrate parent, making a pitiful noise. मैम समझा दीजिए ना, समझा रही हूँ ना, प्लीज ध्यान से देखो ना। चलो देखते हैं। As we watched the fallen animal, जैसे ही उसके दोस्त ने ना बियर को शूट किया तो बियर मर गया, ठीक है। मरा तो वो गिर गया, बियर मरा तो क्या हुआ, वो गिर गया, ठीक है। We were surprised to see that the black fur on its back moved left and the prostrate body. मतलब देखिए ये बियर बैठा है, ठीक है, अब ये बियर मर गया है, सपोज इसमें तो जिंदा है, लेकिन अगर आप सपोज मानिए कि ये मर गया है, ठीक है, इसके ब्लैक फर में ना, मैं क्या कह रही हूँ, इसके ब्लैक फर में ना कोई चीज हिलती हुलती नजर आ रही है, ठीक है, मतलब कि उसकी बॉडी पे जैसे मरा हुआ है तो उसके पीछे कुछ हिलता हुआ उन्हें नजर आ रहा है, ब्लैक फर हुआ, तो उनके लिए ये बहुत हैरानी की बात थी, भाई बियर्ड तो मर गया है, उसकी तो सांसें चल ही नहीं रही, तो बॉडी कैसे हिल रही है, ठीक है। तो the black on its back moved left with the prostrate body. Prostrate मतलब गिरा हुआ, lying on the ground facing downward. Hindi में भी बेटा मैं लिख के आई हूँ, जिनको लिखना है गिरा हुआ बॉडी, मतलब कि बॉडी जैसे गिर गई है, मर गई है तो गिरेगी ही, ठीक है। तो उन्हें लगता है कि इसके फर कैसे हिल रहे हैं, क्योंकि बियर तो मर गया है, तो उस वजह से उनको सरप्राइज हो रहा था। क्लियर है? यस और नो, जल्दी बताइए, आगे चलते हैं, चलो चलो आगे चलो। Then we saw it as a baby bear that had been riding on its mother back when the sudden shoot has killed her. देखो कितना गलत काम किया ना यहाँ पे बियर को मार के, ठीक है। वो मम्मा बियर थी, क्या थी, मम्मा बियर थी। अब मम्मा बियर मर गई, लेकिन जो उसका बेबी था, कब था, वो क्या था, वो उसके आसपास ही घूम रहा था, अपनी मम्मी को उठाने की ट्राई कर रहा था, तभी कहते हैं ना एनिमल्स को नहीं मारना चाहिए अगर वो बोल नहीं सकते तो। ठीक है, आगे चलें, चलो। Then we saw it was a baby bear. Baby bear मतलब cub of a bear that has been riding. Riding का मतलब कि चल रहा था इधर से उधर अपनी मम्मी के आसपास, जैसे उनको शूट करके मारा गया था, बेबी बियर। क्लियर है? Okay. The little creature ran around it prostrate parent making a pitiful noise. Pitiful noise का क्या मतलब होता है? रहम दिल, मतलब कि वो कह रहा था छोड़ दो छोड़ दो, इन द सेंस ऑफ बहुत ज्यादा उसे दुख हो रहा था, उसे समझ नहीं आ रहा था कि ये क्या हो रहा है, उसकी मम्मी क्यों नहीं उठ पा रही। ठीक है, तो वो बिल्कुल रहम दिल से छोटी छोटी नॉइस निकाल रहा था और अपनी मम्मी के आसपास घूम रहा था ताकि उसकी मम्मी जो है, जो बियर है, ठीक है, ब्लैक कलर का जो बियर है, लेडी है वो, तो उसे वो उठा पाए। क्लियर है? यस और नो? जल्दी बेटा बताइए, कोई डाउट है आपको यहाँ तक? जल्दी जल्दी मुझे बताइए। आगे चल सकते हैं? चलो आगे चलते हैं। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट स्लाइड, ठीक है, फोर्थ पैराग्राफ पे आप देखिए next slide. Okay, fourth paragraph पे क्या लिख रखा है? I ran up to an attempt a creature, it scooted into a sugarcane field, following it by companions, I was at last able to grab it by the scruff of the neck while it snapped and tried to scratch me when its long hooked claws. Fourth paragraph को भी आराम से समझते हैं, क्या ही जल्दी हो रही है हमारे को। ठीक है, तो यहाँ पे क्या लिख रखा है? I ran up to it to attempt the capture. तो यहाँ पे राइटर कह रहा है कि मैं एकदम से भागा, I ran it to attempt the capture, मतलब कि एकदम से जो कब है उसको कैप्चर पकड़ने के लिए मैं भागा। It scooted into the sugar cane field. Scooted मतलब कि जो बेबी कब है ना वो भागने लग गया शुगर केन फील्ड पे, मतलब कि जहाँ पे गन्ने बोए हुए थे ना, गन्नों का खेत था, उस खेत में वो भागने लग गया बेबी कब, मतलब कि ये कहूँ कि बियर का बच्चा, क्यों? क्योंकि डर गया होगा, बहुत ही छोटा था वो। ठीक है, following it with my companions, मतलब मेरे साथियों के साथ, I was last able to grab it, एकदम से मैंने जाके लपकना मतलब पकड़ लिया। ग्रैब का मतलब क्या होता है? एकदम से जाके पकड़ लेना उस बेबी किसको, बियर को। इट बाय स्क्रफ, स्क्रफ का क्या मतलब होता है? कूड़ा। Of its neck while it snapped and tried to scratch me. ठीक है, स्नैप्ड का मतलब बोले, नेक का मतलब गर्दन और स्क्रैच का मतलब खरोच। With the long hooked claws, long hooked claws मतलब कि शौकीन क्लॉज मतलब पंजे जो जैसे एकदम से बढ़ जाते हैं ना, उसे ये लग रहा है कि जो ये बच्चा है ना वो शौकिया अपने पंजों से ना उसे मार रहा है कि हट जा हट जा हट जा।
ठीक है, तो यहाँ पे क्या लिख रखा है, following it by my companion I was last, एक लास्ट में आई वॉज एबल, मेरे को एबल था कि क्या, कि मैंने जाके एकदम से बेबी कब को पकड़ा और साथ ही साथ स्क्रफ, स्क्रफ मतलब जो उसकी नेक पे कूड़ा होगा उसे क्या करा, जो नेक पे कूड़ा होगा क्योंकि खेतों में गया है उसे उसने हटाया। ठीक है, वाइल इट स्नैप्ड, स्नैप्ड एक तरफ से ऐसे लग रहा था जैसे बेबी कब जो है ना वो एकदम से बोलेगा, क्या होगा, एकदम से बोलेगा। और क्या बोल रहा है, उसका मतलब है कि स्क्रैच करना, एकदम से खरोच मारा है कि हट जा, क्योंकि आप किसी भी बच्चे को पकड़ोगे तो वो कहेगा नहीं हट जा, तो ये तो बेचारा छोटा सा कब है, मतलब कि बियर का बच्चा है। ठीक है, with a long hooked claws, मतलब कि अपने लॉन्ग बड़े बड़े पंजों से उसने खरोच मारनी चाहिए राइटर को। क्लियर है, आगे चल सकते हैं बेटा, चलो फिफ्थ पैराग्राफ देखिए। We put it on, we put it one of the gunny bags we had brought, and when I got back to Bangalore, I duly presented it to my wife. अब यहाँ पे देखिए क्या लिख रखा है, when we put, we put it one in a gunny bag. Gunny bag का क्या मतलब होता है, गन्स लेके गए थे वो, क्या मतलब, जो ऑथर है उसका कंपेनियन है, साथी है, वो शिकार पे ही गए थे, तो उनके पास गन्स के लिए बैग था, हाँ था, तो उसी गन वाले बैग में वो लेके आ जाते हैं किसको, बेबी बियर को। ठीक है, बेबी बियर को। We had brought it and when I get back to Bangalore I duly presented it to my wife. देखो ऑथर कहाँ जा रहा था या राइटर कहाँ जा रहा था, मैसूर के रास्ते में उसे बियर मिले था। ठीक है, जब वो क्या कर रहे थे, वाइल्ड पिग्स को शूट कर रहे थे और कई पिग्स तो भाग गए थे और उसके बाद बियर मिल गया और बियर को देखते ही राइटर को लगा भाई मुझे इसे नहीं मारना चाहिए, पता नहीं फॉर नो रीजन उसे लग रहा था नहीं मुझे इसका शिकार नहीं करना चाहिए, लेकिन जो उसका फ्रेंड था उसने बात नहीं मानी और उसके फ्रेंड ने ऑन द स्पॉट उसी समय उसी जगह बियर को मार दिया। उसके बाद जो बियर होता है उसकी बॉडी हिल रही होती है तो वो सरप्राइज हो जाते हैं, भाई बियर को तो हमने मार दिया है तो इसकी सांसें कैसे चल रही हैं। जब वो पास जाके देखते हैं तो एक छोटा सा बेबी होता है बियर का, वो आसपास अपनी मम्मा के घूम रहा होता है, मम्मा बियर के घूम रहा होता है। तो ऑथर एकदम से भागता है, जाता है कि मैं उसे ग्रैब कर लूं, उतनी देर में वो खेतों में चला जाता है। कहाँ पे खेतों में चला जाता है, जहाँ पे गन्ने उग रहे होते हैं, लेकिन लास्ट में ऑथर उसे पकड़ लेता है। समझ में आ रही है ना जो समरी बता रही हूँ। जो ऑथर होता है वो लास्ट में जाके बियर को पकड़ लेता है। अब ऑथर वापस आ रहा है, कहानी यहाँ से स्टार्ट हो रही है। क्लियर है? ओके, अब देखिए, we put it one in a gunny bag we brought and when it got back to Bangalore. जब ऑथर अब बैंगलोर जाने लग गया, मतलब बैंगलोर कहाँ उसका घर होगा, तो गनी बैग मतलब कि जिसमें गन पड़ी थी बियर को लेके आ गया और उसने वो बियर अपनी वाइफ को पकड़ा दिया।
यहाँ तक बेटा क्लियर हो गया? जल्दी बताओ। ठीक है, आगे देखें। शी वॉज डिलाइटेड, डिलाइटेड मतलब कि प्रसन्न, शी वॉज डिसाइडेड, उसकी वाइफ को देख के बियर बहुत खुश हो गई वो तो। ठीक है, she at once put a coloured ribbon around its neck. जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फर है ना, तो कलर्ड रिबन उसने क्या किया, यहाँ पे उसकी वाइफ ने देखिए एक कलर रिबन उसके गले में, नेक में लगा दिया। And after discovering the cub was a boy she christened to it to the Bruno. ठीक है, christened it to the Bruno. फिर उसके बाद देखिए उसकी वाइफ जो होती है बहुत खुश हो जाती है, प्रसन्न हो जाती है कि उसका जो हस्बैंड है वो बेबी बियर को लेके आया एज अ पेट। तो यहाँ पे वो क्या होती है, बहुत ज़्यादा खुश होती है, तो उसकी नेक में ना वो रेड कलर का रिबन पट्टा सा बांध देती है। ठीक है, और बाद में पता चलता है कि अच्छा ये तो बेबी बियर बॉय है, जो कब है, जो बियर का बेबी है वो तो बॉय है, तो उसका नाम वो क्या रख देती है, क्रिश्चियन मतलब नाम रखना, ठीक है, क्या रख देती है, ब्रूनो। तो बियर का नाम क्या हो गया, ब्रूनो। तो एमसीक्यू में आ सकता है, आ सकता है, तो लिख लीजिए इस पॉइंट को कि बेबी बियर का नाम क्या था। आप बोलोगे ब्रूनो, क्या ब्रूनो। आगे चलें, फिफ्थ पैराग्राफ आपको क्लियर हो गया? हाँ मैम हो गया। तो सिक्स पैराग्राफ पे चलें, चलो चलो देखिए आगे क्या लिख रखा है। Bruno soon took to drinking milk from the bottle. अब ब्रूनो ने क्या हुआ, जल्दी ही ब्रूनो ने क्या देखा, drinking milk from the bottle. अब जैसे ये बॉटल है, इसमें पानी है, तो उसने जल्दी जल्दी पीना स्टार्ट क्या किया, मिल्क, दूध होगा तो वो पीना स्टार्ट कर दिया। Soon took a drinking milk from the bottle, उसने बॉटल में से मिल्क ले लिया, पीना स्टार्ट कर दिया जो उसकी वाइफ ने प्रोवाइड किया होगा बॉटल से। ठीक है, it was but a step further and within a very few days he started eating and drinking everything. तो यहाँ पे कह रहे हैं बहुत कम समय में, बहुत जल्दी ही हम देखेंगे कि उसने खाली मिल्क पिया था, उसके बाद वो सब खाना पीना स्टार्ट कर दिया उस बियर ने। क्लियर है, क्योंकि जल्दी बढ़ता है बियर तो। ठीक है, and everything is the right word for he ate porridge made from the ingredient vegetable, fruit, nut, meat, specially pork, curry, rice, regardless of condiment and chillies. देखो इसमें क्या लिख रखा है, यहाँ पे लिख रखा है कि जो ब्रूनो है ना वो पहले तो दूध ही पीता है क्योंकि छोटा बच्चा होता है बॉटल से, उसके बाद स्टेप फर्दर कुछ दिनों में उसने सब कुछ खाना पीना स्टार्ट कर देता। ठीक है, and everything is a right word, मतलब कि एवरीथिंग बोल रहे हैं मतलब कि वो सबकी सब चीजें खा लेता था, उसे कुछ भी खिला दो। ठीक है, क्योंकि जानवर है, जानवर को कुछ भी खिला दो। तो यहाँ पे लिख रखा है कि एवरीथिंग क्या है, सही वर्ड है, क्योंकि वो सब खा लेता था। क्लियर है, ओके। तो यहाँ पे देखो, for he ate porridge, porridge का क्या मतलब, दलिया टाइप होता है, ठीक है, खाना ही मान लीजिए, खि-, खिचड़ी दलिया, ठीक है, पॉरेज खाता था। मेड फ्रॉम एनी इंग्रेडिएंट, बहुत सारे इंग्रेडिएंट से, इंग्रेडिएंट क्या मतलब सामग्री, ठीक है, सामग्री में क्या हो सकता है, वेजिटेबल्स हो सकती हैं, दलिया को मम्मी बनाती है, पूछना कभी, ठीक है, वेजिटेबल्स डालते हैं, सब्जियां डालते हैं, ठीक है, फ्रूट्स भी खा सकते हैं अगर मीठा है, ठीक है, नट्स मतलब कि ड्राई फ्रूट, क्लियर हो गया, मीट, नॉन वेज आ गया, ठीक है, स्पेशली पॉर्क मतलब कि फिश का मीट, क्लियर है। ओके, करी, राइस मतलब चावल, रिगार्डलेस मतलब कि रिगार्डलेस का क्या मतलब, परवाह किए बिना जितने भी स्पाइसेस होते हैं, ठीक है, कॉन्डिमेंट्स मतलब स्पाइसेस, मसाले, ठीक है, एंड चिलीज, जितनी भी मिर्च डाल दो, जितने भी मसाले डाल दो, रिगार्डलेस बिना परवाह किए वो दलिया खा लेता था, साथ ही साथ वेजिटेबल्स जितनी भी सब्जियां होगी खा लेता था, और यहाँ पे ये देखा फ्रूट, नट्स, मीट सब खा लेता था, करी खा लेता था, ये नहीं कि इसमें मसाला ज़्यादा है मिर्च ज़्यादा है, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। क्लियर हो गया, आगे चल सकते हैं, जल्दी बताइए। Okay, bread, eggs, chocolate, sweets, pudding, ice cream, etcetera etcetera. तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें दे रखी हैं जो ब्रूनो खा लेता था। क्या क्या खा लेता था, जल्दी एक बारी रिवाइज कीजिए बिकॉज क्विज में कुछ भी आ सकता है, ठीक है। तो क्या खा लेता था, पॉरेज खा लेता था, ठीक है, वेजिटेबल खा लेता था, हाँ, मसाले हो तब भी खा लेता था, हाँ भाई मसाले हो जब भी खा ले। मैम चिली, चिली जितनी भी डाल दो, मतलब कि मिर्च जितनी भी डाल दो, एनिमल्स नहीं खाते हैं, लेकिन हमारा ब्रूनो यहाँ पे चैप्टर में खा लेता था, ठीक है। चिलीज खा लेता था, मीट खाता था वो, करी खाता था, राइस खाता था, और आगे हमने क्या देखा, ब्रेड खा लेता था, एग्स खा लेता था, चॉकलेट, स्वीट्स, पुडिंग, और पुडिंग क्या मीठा होता है ना, ठीक है, आइसक्रीम खा लेता था, और बहुत बहुत सारी चीज़ें एक्सेट्रा एक्सेट्रा ईटीसी ईटीसी लिख रखा है, मतलब बहुत बहुत एवरीथिंग क्या है यहाँ पे करेक्ट वर्ड है कि वो सबका सब यहाँ पे खा लेता था। क्लियर है, जल्दी बता दो प्लीज, बता दो ना, आगे चले। चलो ये, ये भी पढ़ लो पहले। एज फॉर ड्रिंक, अगर हम पीने की बात करें, अगर हम पीने की बात करें, दूध पी लेता था, ये तो पता ही है। टी, कोई एनिमल देखा है जो चाय पीता है? हमारा ब्रूनो यहाँ पे चाय भी पी रहा है, ठीक है। कॉफी, भाई चाय तो ठीक है, अब कॉफी भी पी लेता था, हाँ भाई कॉफी भी पी लेता था। लाइम जूस, नींबू पानी, लाइम जूस भी पी लेता था। नींबू पानी कोई पीता है? नहीं, लेकिन हाँ इसमें लिख रखा है ब्रूनो भी पी लेता था, ठीक है। एरेटेड वाटर, एरेटेड वाटर मतलब सोडा, सोडा नहीं होता? हाँ होता है ना सोडा, आजकल तो फ्रूट सोडा भी आ गए हैं, हम सारे पी लेते हैं, ठीक है। तो सोडा जिसमें गैस होती है ना, तो अरेटेड वाटर वो सोडा भी पी लेता था, वाह। और बटर मिल्क मतलब लस्सी, लस्सी भी पी लेता था, अमूल की पीता हो, मदर डेयरी का हमें क्या पता, ठीक है ना। आगे देखो बियर, बियर भी पी लेता था, मतलब उसको नशा भी हो जाएगा, क्लियर है। ओके, अल्कोहलिक लिक्विड मतलब कि क्या, यहाँ पे अल्कोहलिक लिक्विड क्या होता है, जल्दी बताइए, दारू, वो भी पी लेता था, ठीक है। And in fact anything liquid, कोई भी लिक्विड चीजें हो, पानी पूनी सब का सब पी लेता था हमारा यहाँ पे ब्रूनो, क्लियर है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या देखा, बहुत अजीब सा बियर नहीं है, बहुत ही अजीब है, मतलब कि tea, coffee, lime juice, soda जो भी पिला दो, मतलब कि हमारी तरह ही है ये भी, ठीक है। फास्ट फूड खाना है, बाहर का खाना खिला दो इसको जितना भी, ठीक है, कोरोना में मत खाइएगा बेटा। आगे देखो, it all went down with a relish. Relish मतलब कि और जितना भी खाता था ना पूरा टेस्ट लेके खाता था। हम भी तो पूरा टेस्ट लेके खाते हैं ना, हमारा भी तो फेवरेट चीज़ें क्या होती हैं, बाहर की होती हैं। रोटी तो कौन खाए, ठीक है, बर्गर पिज़्ज़ा हम बहुत शौक से खाते हैं या नहीं खाते हैं, ठीक है, और हमारे को कोल्ड ड्रिंक सॉफ्ट ड्रिंक सब पिला दो हम पी लेते हैं। तो वैसे ही यहाँ पे ब्रूनो है, बस ये इंसान की जगह जानवर है, इसे कुछ भी खिला दो। तो यहाँ पे आपको क्या बन सकता है, फाइव मार्क्स का क्वेश्चन बन सकता है। मैं क्या कह रही हूँ, चैप्टर में फाइव मार्क्स का क्वेश्चन बन सकता है कि ब्रूनो क्या क्या खाता था। तो ब्रूनो क्या क्या खाता था, क्या ब्रूनो मिल्क पी लेता था? हाँ पी लेता था। चाय पी लेता था? हाँ चाय भी पी लेता। कॉफी जूस सबका सब पी लेता था वो, ठीक है। वेजिटेबल्स में मसाले चिल्ली जितनी मिर्च ठोक दो सब खा लेता था। क्यों? क्योंकि इंडियन बियर होगा ना, मैसूर बैंगलोर, तो इंडियंस क्या करते हैं, ज़्यादा मसाला खाते हैं। क्लियर हो गया, यस और नो? ओके, तो क्विज नंबर टू खेलें, ठीक है, क्विज नंबर टू खेलिए। तो क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पे, who were near prostrate body of bear. जब बियर को बेटा मारा था, जब बियर को मारा था मतलब कि लेडी बियर को मारा था, तो उसके साथ कौन था? कैट थी, रैट थी या बियर कब थी या नन ऑफ अबव? जल्दी बेटा बताइए कौन था, जल्दी बताइए। Who was near prostrate body मतलब कि जो गिरी हुई बॉडी थी तो कौन था उसके साथ? Question number two, what is the name of the bear cub in the chapter? बहुत ही मैंने बोला था ना मैं क्वेश्चन पूछ लूंगी, यहीं से, यहीं से पूछ लिया मैंने क्वेश्चन। क्या नाम था बियर कब का चैप्टर में? जल्दी बता दो, बहुत ही आसान था। ब्रूनो, ग्रूनो, प्रूनो, ड्रोनो, राइम बन गई बहुत अच्छी अच्छी। ब्रूनो, ग्रूनो, प्रूनो, ड्रूनो, जल्दी बताओ, जल्दी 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 बता दो, मैं वेट कर रही हूँ। Okay, quiz number two finish. आगे हम आंसर ले लेते हैं। बहुत ही बेसिक स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस थे, मैं कह रही हूँ, मैंने कोई पूरी चीज़ें पूछी नहीं, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस थे, सीधे सीधे क्वेश्चन थे, ठीक है। Who was near prostrate body of the bear? Bear का कब मतलब कि बियर का बच्चा। क्लियर है, यस और नो? जल्दी बेटा बताइए, आगे चल सकते हैं, चलिए आगे देख लेते हैं। Question number two, what is the name of the bear cub? बेटा अभी देखा था, क्या था, जल्दी बताइए। ब्रूनो था। क्या था? ब्रूनो था, मतलब ए पार्ट हो गया यहाँ पे करेक्ट। क्लियर है। अब जल्दी बताइए कि इनके फोर आउट ऑफ फोर आए हैं और इस क्विज में टू आउट ऑफ टू आए हैं, ठीक है। जल्दी जल्दी मुझे कमेंट्स कीजिए आप किसके आए हैं। बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस पूछे थे, आगे भी पढ़ते हैं हम, ठीक है, आगे भी पढ़ेंगे तो ध्यान से चैप्टर को पढ़िएगा, कहीं से भी कुछ भी आ सकता है, ठीक है। सेवेंथ, सेवेंथ पैराग्राफ को आप पढ़िए। The bear became very attached to our two Alsatian dogs and all the children of the tenants, ठीक है, लिविंग इन आवर बंगलो। तो यहाँ से ना ऑथर ने बता दिया बहुत अमीर इंसान था, ठीक है। आगे देखो, the bear became very attach, जो बियर था, जो भालू था, वो बहुत ज्यादा अटैच हो गया। क्या हो गया? बहुत ज्यादा अटैच हो गया to our two एल्सियन डॉग मतलब कि एक डॉग की ब्रीड होती है, ठीक है, एक टाइप का कुत्ता मान लो आप, ठीक है, तो एल्सियन डॉग हो गया। एंड ऑल द चिल्ड्रन, और सारे के सारे बच्चे ऑफ द टेनेंट्स, टेनेंट्स मतलब किराएदार जो रह रहे थे उस बंगलों में राइटर के। क्लियर है? तो यहाँ पे देखा हमने कि भाई बियर सब कुछ तो खा लेता है, ठीक है, बियर सब कुछ खा लेता है, मतलब बियर, बियर भी पी लेता है, ठीक है, तो हर चीज़ वो खा लेता है और बिना मतलब कि मसालेदार सब्जियां खा लेता है। अगर हम बैंगलोर साइड देखें ना, साउथ इंडियन साइड, तो वो बहुत ज़्यादा मिर्च खाते हैं, तो इट मीन्स कि वो बहुत ज़्यादा मिर्च खाता होगा, ठीक है। आगे देखें, he was left quite free in the younger days and spent his time in playing, running into the kitchen and going to sleep in our bed. तो यहाँ पे रूटीन बता रखा है, हाँ भाई रूटीन बता रखा है। He was left quite free, तो वो थोड़ा फ्री रहता था, शांत होके बेटा, शांत होके वो थोड़ा बहुत फ्री शांत होके बैठता था। यंगर डेज मतलब कि जब वो नया नया आया था तो वो बहुत शांत होके बैठता था और बाकी का समय वो कहाँ बिताता था, खेलता रहता था बच्चों के साथ जो टेनेंट्स होते थे, किराएदार होते थे, ठीक है। रनिंग इनटू द किचन, रसोई में भागता था, ठीक है। And going to sleep in our bed, और साथ ही साथ जो ऑथर है, जो राइटर है, उनके बेड्स पे जाके वो सो जाता था। क्लियर है? हाँ यार जल्दी बताओ, क्लियर है? ओके। तो सेवेंथ पैराग्राफ में हमने क्या पढ़ा, जो बियर है वो बहुत ज़्यादा अटैच हो गया था डॉग्स से जो राइटर के थे, ठीक है। और यहाँ पे एल्स्टेनियन डॉग लिख रखा है, कोई बीड होगी, ठीक है। आगे देखो, all the children of the tenants, जितने भी किराएदारों के जो बंगलों में थे उन सबके साथ वो खेलता था। दूसरी बात, वो बहुत शांत रहता था यंगर डेज पे, और बाकी का सारा समय उसने खेलने में निकाला है, कभी रसोई में भाग रहा है, किचन में भाग रहा है, या बेड पे जाके सो रहा है, मजे कर रहा है। क्लियर है? आगे चले एट्थ पैराग्राफ पे, जल्दी बताइए। चलो एट्थ पैराग्राफ ना हम अभी करते हैं, अभी कर लेते, टाइम है बेटा। देखो एट्थ पैराग्राफ को देखें। One day an accident befell him, I put down poison barium carbonate to kill the rat and mice that had got into my library. ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, एक दिन by an accident befell him, befell मतलब विपत्ति, विपदा आ गई किस पे, ये प्यारे से बियर पे, ठीक है। उसने किसका क्या ही बिगाड़ा है, खाता पीता और मौज ही तो काट रहा है, सबके साथ खेल ही तो रहा है, उसने कुछ नहीं कहा किसी को, ठीक है। लेकिन एक विपदा आ गई, क्या आ गई, I put down poison. Poison मतलब कि यहाँ पे क्या है, बेरियम कार्बोनेट एक तरह का केमिकल होता है, ठीक है। उसने रखा, ठीक है, किस लिए रखा, ताकि वो मार सके रैट्स को या माइस को, ठीक है, माइस मतलब चूहों को, जो लाइब्रेरी में चले गए थे राइटर के, जो कहाँ चले गए थे, लाइब्रेरी में चले गए थे राइटर के। तो उसने पॉइजन रखा था कि भाई हाँ रैट्स को मारते हैं ना, रैट किलर भी आता है, ठीक है। आगे देखो, ब्रूनो एंटर द लाइब्रेरी, उसी टाइम में ब्रूनो लाइब्रेरी के अंदर चला जाता है। कौन जाता है, ये प्यारा सा जो हमारा भालू है ना, वो लाइब्रेरी के अंदर गया।
एज ही ऑफन डिड, जो हमेशा अक्सर जाता रहता लाइब्रेरी में, और उसने खा लिया वो poison. He ate that poison जो रैट्स के लिए मारने के लिए रखा था ना, वो बेचारा ब्रूनो खा लिया, ब्रूनो ने खा लिया, ठीक है। Paralysis set into the extent that he could not stand on his feet. तो एक तरह की जो उसकी बॉडी है वो बिल्कुल ही रिस्पॉन्ड करनी बंद हो गई। पैरालाइज जब होता है ना तो बॉडी रिस्पॉन्ड नहीं करती है, ठीक है, हमारी में शक्ति नहीं होगी कि हम कुछ चल पाए। तो एक तरह से क्या हुआ, उसने जैसे ही पॉइजन खाया तो उसको ना एकदम से पैरालाइज अटैक हो गया, ठीक है। He could not stand on his feet, तो वो अपने पैरों पे, बेचारा क्यूट सा भालू है हमारा बियर, लेकिन वो अपने पैरों पे, फीट पे खड़ा भी नहीं हो पाया। ओके, आगे देखते हैं। But he dragged himself on his stumps to my wife. Stumps का क्या मतलब होता है? स्टिफी एंड नॉइजली, बिल्कुल स्टिफी मतलब कि बहुत धीरे धीरे मुड़ते मुड़ते एकदम से अब वो राइटर की वाइफ के पास पहुँचा। ही ड्रैग मतलब एक तरह से ना उसने अपने आप को खींचा उनकी वाइफ के पास ले जाने के लिए। किसने? बियर ने अपने आप को खींचा कि जो राइटर है उसकी वाइफ तक वो पहुँचे। हु कॉल्ड मी, और उसकी वाइफ ने जल्दी जल्दी किसको बुलाया होगा? राइटर को। सुनो जी, ठीक है, यही बोलती होगी ना। आगे देखें, चलो मजाक था। I guessed what that had happen, और एकदम से राइटर क्या कहता है, मुझे ना एकदम से गेस हो गया, मेरे को ना डाउट हो गया, भाई मैंने वहाँ पे ना रैट का पॉइजन रखा था, ठीक है, बैरियम कार्बोनेट रखा था रैट्स को मारने के लिए, शायद ये जो ब्रूनो है ना इसने वही खा लिया, शायद जो ब्रूनो है ना इसने वही खा लिया, ठीक है। I guess what had happen, off I rushed in the car to the vet's residence. और एकदम से क्या हुआ, ऑथर कहता मैंने अपनी कार निकाली ब्रूनो को ले जाने के लिए, वेट मतलब डॉक्टर के घर, रेजिडेंस, रेजिडेंस मतलब घर और वेट मतलब डॉक्टर जो एनिमल्स का होता है। तो एकदम से उसने कार निकाली, भाई ब्रूनो को लेके जाते हैं। A case of poisoning, tame a bear, barium carbonate, what to do. अब यहाँ पे कह रहे हैं कि a case of poisoning, poison हो गया, ठीक है, अ केस ऑफ पॉइजनिंग क्या लिख रखा है, tame bear, barium carbonate, what to do, क्या करें। तो यहाँ पे लिख रखा है लास्ट लाइन में कि ये तो एक पॉइजन दे दिया एनिमल को, ये उसका केस है बैरियम कार्बोनेट, आगे अब क्या करें यहाँ पे चैप्टर में लिखा हुआ है। तो एक पैराग्राफ को मैं समराइज कर दूं यहाँ पे कि एक दिन क्या होता है, एक दिन क्या होता है कि जो हमारा राइटर है, हमारा जो राइटर है वो कहाँ जा रहा है, ठीक है, उसने क्या रखा, पॉइजन रखा हुआ है, बैरियम कार्बोनेट रखा है, कहाँ रखा है, लाइब्रेरी में, ताकि जो रैट और माइस हैं उनसे वो मार दे। लेकिन एकदम से कौन आ जाता है उस लाइब्रेरी में, ब्रूनो आ जाता है। ब्रूनो ने खा लेता है, उसे कोई चीज़ लगती है वो खा लेता है, और उसके बाद उसकी बॉडी जो होती है वो पैरालाइज हो जाती है, मतलब कि उससे चला नहीं जाता, लेकिन वो अपने आप को खींचता हुआ ऑथर के वाइफ के पास आता है। ऑथर की वाइफ एकदम से कहती है ऑथर को कि जल्दी आओ, देखो क्या हुआ है ब्रूनो को। फिर वो सारे के सारे कहाँ लेके जाते हैं उसको, कार निकालता है ऑथर, वेट के पास लेके जाता है, वहां जाके पता चलता है कि कोई पॉइजन का केस है। तो आगे कहानी में लिख रखा है कि क्या करें, लेकिन क्या करें कि आगे की कहानी हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। होप आपको ये लेक्चर समझ में आया। तो ये नाइन्थ क्लास का टाइम टेबल है, चार बजे साइंस होती है, ठीक है, पाँच बजे आपकी मैथमेटिक्स की क्लास होती है, और एवरी ट्यूसडे, मैं क्या कह रही हूँ, एवरी ट्यूसडे, आज थर्सडे है, तो अब हम सैटरडे को मिलेंगे शाम को छः बजे English लिटरेचर के साथ ही। तो प्लीज़ इसे पढ़ के आइएगा। Thank you so much, Doubtnut पे बने रहें। Bye bye, take care.